जेडिव और भाजपा भले बेहार में मिलकर सरकार चला रहे हैं लेकिन जेडिव नेताओं के मन में भारतिय जंता पार्टी की प्रती बड़ा मलाल है जेडिव निताओं ने याकरोश पार्टी की राज्य कारे करेणी के प्रतम दिन मुक्यमंत्री नितीश कुमार की उपस्तिती में व्यक्त किया कुछ हारे होए प्रत्याशी तो यहां तक बोल गए कि भाजपा ने हमारे हरानी की कमान संभाल रखी थी भाजपा ने पीठ में खंजर्भोगा है उन्होंने हार की वज़ा लोजपा को माननी की बात को सिरे से खालिच किया यह पहला मौका है जब विधान सबक्च नाव के बाद पार्टी की राज्य कारेणी की बैठक में हो रही है बैठक में मुख्यमंत्री नितीश कुमार और जेडीम के राश्य अध्यक्ष आरसीपी सिंग भी मौजूद थे हारे हुए उमीदवारों ने बड़े तलक अंदाज में भाजपा पर हमला किया नेताओं ने कहा कि कई हारे प्रत्याशियों ने तो सीधे सीधे ये कहा कि बीजेपी ने उन्हें हरवा दिया एक हारे प्रत्याशी ने तो यहां तक कह दिया कि लोजपा की क्या हैसियत थी कमान तो बाजभाजपा के नेताओं ने समाल रखी थी पीट में खंजर भोका गया है पार्टी कार्याले के करपूरी सभागार में राज्य कारेकरणी के काफी तलकी दिखाई बैठक में जेडियू प्रदेश अध्यक्ष वरिश नरायर सिंग कारेकारी प्रदेश चौधरी मंत्री विजय चौधरी वपार्टी के कई अन्य वरिश नेता थे तैय कारेक्रम के अनुसार पहले जेडियू को उन नेताओं को बोलने के लिए कहा गया जो विधान सबाचुनाव में हार गए इस क्रम में चंद्रकाराय बोगो सिंग जैकुमार सिंग ललन परवीन ने अपने आकरोश प्रकट किये सभी ने एक स्वर में भाजपा पर अपनी हार का ठीकरा फोड़ा लोजपा प्रत्याशियों को आयवोट की वजह से हारे प्रत्याशियों ने कहा कि यह कहना खुद को धोका दिने जैसा है कि हम लोजपा से हार गए ers तो हमें पड़ी नहीं की, पूरे तमिनान से सभी की बाते सुनी गई पूरे बियार में नारा था लोजपा भाजपा भाई भाई उसका खामियाजा जदियू के भुवतना परा है इस बात से इंकार नेक पी जासे तो आज आज वो बात रखिये गाँ जरूर जो सच्चाई है उस बात को तो उठाना जयूरी है आप भी मानते हैं कि लोजपा ही वे अधिक भाजपा जिम्म्मेदार है लोजपा कभा कांए वे वह जास्पा करोणे नहीं एंग है वह तो प्रेपला की राजनीत प्रनुशने यिद्धि वाध्या बात जन्ता पर्तिव और आप भाजपा के लोगों ने गोट मेंख्या में वागता है वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें